मुस्कुराने से शुरू और रुलाने पर ख़त्म, ये वो जुर्म है जनाब जिसे लोग मोहब्बत कहते हैं। मैं जय Uttrani स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने youtube channel uttraniclasses में। आज बाइनोमियल थ्योरम का ये सेकंड वीडियो लेक्चर है। इस वीडियो लेक्चर में मैंने दो क्वेश्चन लिए हैं। आ, हर वीडियो में मैं किसी क्वेश्चन को लेके उस पर अप्लाई हुए ट्रिक को एक्सप्लेन करके उस पर डिस्कस करता हूँ। तो आज ये दो क्वेश्चन है, इसको बाय ट्रिक हम सॉल्व करेंगे। अगर आपको ट्रिक पता है तो आप विश्वास करिए आपको केवल एक सेकंड लगेगा। एक सेकंड या कह लो कि एक सेकंड से भी कम अगर टाइम होता है तो उतना आपको लगेगा। आप देखते ही आंसर बताओगे। तो आइए समझते हैं कैसे। पहले क्वेश्चन को समझ लें। In the expansion of one plus x to the power fifty the sum of the coefficient of the odd power, ठीक है, odd power of x is, इसमें sum of the coefficient of odd power of x हमको बताना है, ठीक है। ये आपका एनडीए 2017 का क्वेश्चन है, एकदम छोटा सा क्वेश्चन है, एकदम छोटा सा, ठीक है। अभी जब मैं बताऊंगा तो आप विश्वास नहीं करोगे, आप कहोगे यार बस यही था। देखिए second, in the expansion of one plus x to the power seventy the sum of the coefficient of even power of x, ठीक है। अब भाई यहाँ पे इवन पावर की बात कर दी है, ये आपका जेईई मेंस का क्वेश्चन है, किस ईयर का है वो मुझे ध्यान नहीं, जेईई मेंस का था तो मैंने उठा के लिख दिया, ठीक है। आंसर है zero, two to power sixty nine, two power seventy, two power seventy one, ठीक है। इसी तरह यहाँ पे चार ऑप्शन दे दिया है। तो कुछ नहीं करना है, बस आपको एक फॉर्मूला याद रखना है कि sum of the coefficient of expression one plus x to power fifty, है ना, और उसमें odd, odd power of x की बात करें चाहे इवन पावर ऑफ एक्स की बात करें, मतलब आपको इस वर्डिंग पे ध्यान ही नहीं देना है। अगर इवन पावर ऑफ एक्स की बात करें तो भी फॉर्मूला वही होता है और ऑड पावर ऑफ एक्स की बात करें तो भी फॉर्मूला वही होता है, उसमें कोई चेंजिंग नहीं है। अच्छा फॉर्मूला क्या होता है ये भी तो बता दीजिए सर, लिख देते हैं फॉर्मूला, इसको आप याद कर लो। फॉर्मूला बस यही होता है two to power n minus one. अब भाई ये एन क्या है, एन उसका पावर है, one plus x to the power n के फॉर्म में आपको अगर एक्सप्रेशन दिया रहे तो यही एन है, यही एन है ना। अब यहाँ पे फॉर्म अच्छा यही रहना चाहिए, ठीक है, फॉर्म आप चेंज नहीं करोगे। जो बाइनोमियल थ्योरम का जो फॉर्म होता है one plus x to the power n वाला फॉर्म है ना, यही फॉर्म रहना चाहिए, ठीक, किसी और फॉर्म पे ये अप्लाई नहीं होगा, ठीक है। तो अगर ये फॉर्म है, यहाँ पे भी ये फॉर्म है, यहाँ पे भी ये फॉर्म है, ठीक है, इस फॉर्म के लिए ये फॉर्मूला होता है, ये फॉर्मूला हम अप्लाई कर सकते हैं, तो हमको सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। क्या होता है two to power n minus one, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा इसके लिए two to the power n minus one, two to power forty nine, मतलब आपका ऑप्शन नंबर बी ये यहाँ आके करेक्ट है।
इसके लिए भी देखते, देख लेते हैं, two to power n minus one, seventy minus one, two to power sixty nine. इतना भी सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, वैसे भी आप देख सकते हो, ये इसमें भी ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, ये आपका आंसर हो गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। जय हिंद।